करोना संकट के समय दिली सरकार ने दिली के लोगों को बड़ी राहत दी है दिली के लोगों को राहत देने के लिए दिली सरकार ने डीजल की कीमते कम करने का एहम फैसला लिया है रास्ते रास्धानी में डीजल 8 रुपे 36 पैसे सस्ता हुआ है डीजल के दाम 82 रुपे से घट कर 73 रुपे 64 पैसे कर दिये गए है डिली के मुख्य मंतरी अर्विन केजरिवान ने गुरुवार को प्रेस कोंफरेंस कर बड़ी घोशना की जिसमें उन्होंने बताया कि दिली में डीजल पर वैट घटाया गया है यहां डीजल पर 16 परतीशत वैट कम किया गया है जिसके चलते अब दिली में डीजल 8 रुपे 36 पैसे प्रती लीटर सस्ता हो जाएगा CM ने का कि धिरे धिरे लोग अब काम पर लोट रहे हैं काम देने वाले और लेने वालों के लिए हमने जो पोर्टर बनाया है जिसका अच्छा रिस्पोंस मिल रहा है उन्होंने कहा कि वह दिली के सभी वेपारियों और दुकानदारों से अपील करते हैं कि आईए मिलकर दिली के अर्ध्रवस्ता को सुधारनी में अपना योगदान दे CM ने जानकारी दे कि आने वाले दिनों में वो वेपारियों से मिलेंगे और उनसे बात भी करेंगे देखे CM के जुरिवान ने प्रेस कॉन्फरेंस में क्या जानकारी दी सबको नमस्कार दिली के अपने दो करोड़ लोगों ने मिलके अपने मेहनत से सावधानी से करोना के उपर हम सब लोगों ने मिलके काफी काबू पा लिया है लेकिन अभी अपने को निश्चिन्त नहीं होना सारी सोशल डिस्टेंसिंग मास्क ये सब हम अपनी अतियात बरते रहेंगे क्योंकि करोना कभी भी बढ़ सकता है लेकिन अपने सामने अब एक बड़ी चुनौती है कि किस तरह से अर्थ व्यवस्था को पट्री पे लाया जाए लोगों की दुकाने बंद हो गई है धंदे बंद हो गई है इंडस्ट्री बंद हो गई है लोगों को काफी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में अब दिल्ली के लोगों ने बड़ी बड़ी चुनौतियों को स्विकार किया और उनको चैलेंज को स्विकार करके जीता है तो मैं समझता हूं कि हम सब लोग मिलके इस अर्थ्विवस्था की चुनौति को भी हम लोग जीतेंगे आज एक कैबिनेट मीटिंग अभी थोड़ी देर पहले हुई थी हमारी उसमें एक महत्वपून निर्ने लिया गया है जो मैं समझता हूं कि दिली की अर्थ्विवस्था को आगे ले जाने में महत्वपून कदम होगा दिली में डीजल के दाम काफी ज्यादा थे अभी तक दिली में डीजल अभी 82 रुपय कल का जो दिली में डीजल का रेट है वो 82 रुपय था आज दिल्ली की कैबिनेट ने निरने लिया है कि दिल्ली में डीजल के उपर और डीजल के उपर वैट के रेट 30 प्रतिशत से घटाके 16.75% कर दिये जाएंगे तो काफी बड़ी रिडक्शन की जा रही है इससे दिल्ली में डीजल के दाम 8 रुपए 36 पैसे प्रति लीटर कम हो जाएंगे तो जो डीजल कल 82 रुपए का मिल रहा था वो डीजल अब 73 रुपए 64 पैसे का मिलेगा बहुत सारे इंडस्ट्रीज से बहुत सारे व्यापारियों से लोगों से ये डिमांड आ रही थी कि डीजल के ज्यादा रेट की वज़े से सब को तकलीफ हो रही है लोगों के बजट पे असर पड़ रहा है व्यापारियों को तकलीफ है इंडस्ट्री को तकलीफ है मैं समझता हूँ कि इस निर्ने से दिल्ली की अर्थ विवस्था को एक पुष्च देने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी पिछले एक हफते से हम लोग दिल्ली की अर्थ विवस्था को बढ़ाने के लिए कई सारे कदम उठा रहे हैं सोंवार को मैंने ऐलान किया था कि रेड़ी पट्री वालों को काफी तकलीफ हो रही है रेड़ी पट्री वालों को अलाओ किया गया कि वो अपना काम शुरू करें एक जॉब्स पोर्टल शुरू किया गया जहां पे बहुत सारे ऐसे व्यापारी हैं बहुत सारे ऐसे इंडस् तो उनको काम करने वालों की कमी हो रही है ऐसे बहुत सारे लोग है जो काम करना चाहते हैं लेकिन उन्हें पताने कि हम कहां जाएं नौकरी मांगने के लिए इन सब लोगों को मिलाने के लिए जो काम देना चाहते हैं और जो काम लेना चाहते हैं उनको मिलाने के लिए अभी ह पोर्टल एनाउंस किये हुए तीन चार दिन ही हुए हैं लगबग साथ हजार पांसो सतवक्तर साथ हजार पांसो सतवक्तर कंपनियों ने या काम देने वालों ने अभी तक रेजिस्टर किया है दो लाख चार हजार साथ सो पचासी नौकरियां इसमें एड़टाइज की गई है दो लाख चार हजार साथ सो पचासी नौकरियां इसमें आई हैं अभी तक और तीन लाख बाईस हजार आट सो पैंसेट लोगों ने नौकरी के लिए अपलाई किया है तो जैसे मैं कल एक टीवी चैनल पर देख रहा था एक जीन्स बनाने की किसी की फैक्टरी है उसने ब बोला उसमें मैंने इसको डाला कि मिरे को 25 मिचे और बोला मिरे को 190 से ज्यादा लोगों के कॉल आ चुके हैं कि वो काम करने के लिए त्यार हैं मुझे लगता इस कदम से अपनी अर्थ व्यवस्था को बहुत जादा पुश मिलेगा तो मैं सभी दिल्ली की जितने व्यापा व्यापारियों से अपील करता हूं कि अपनी अपनी दुकाने खोलें और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखें और मास्क पहन के रखें लेकिन अब अपना काम काज हम सब लोग शुरू करते हैं इंडस्ट्री वाले इंडस्ट्री खोलें और आने वाले दिनों के अं यह उन सभी समस्याओं को ठीक करने के कोशिश करेंगे. राज घराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज